हिमाच्वर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री जहराम ठाकुर ने मानवता की मिसाल पेशती है जहराम ठाकुर ने बद्वाद को कुफ्रिक शेत्र में दुर्गट्ना गरस्त हुई एक कार रखी खायलों को अस्पताल पहुच आया जहराम ठाकुर ठाकुर ठीयोग से एक जनसभा को संबोधित कर वापस शेमला के तरह फ्लोट रहे थे इसी दरान को फ्री में ट्रक और गाड़ी की टकर के चलते चार लोग खायल हो गयते साथ से में गाड़ी चला रहा ड्राइबर दो महिला है और बच्चा खायल हुआ है पूर मुक्री ने खायलों को वक्त पर रिलाच करवाने और हर संबाव मड़क के लिए इस्पताल के चिके साथ धिक्षक से भी खुद फोन पर बाद के अन्दी मंत्री नाक खाकुर लगतार लोकसबाश चुनाओ के तहता आजित करकोमों में शामिल हो रहे हैं इस एकड़ी में मंत्री नाक खाकुर हमीदपुर में अजित पन्नाप रम्खों की बैठक में शामिल होगे बैठिक में रासवा सांसर डॉक्टर सकंदर कुमार के अलावा बोरेंज मंडल पन्ना प्रमुख मुदूद रहेंगे लोग सबस्वा चुनाव के लिए जारी मद्दान की बीच बुलाएगे पन्ना प्रमुखों की बैठा को काफी एहम माना जा रहा है। बैठिक में विशेश रुप से सदर विधायक अनिल शर्मा, विधायक विनोट चौहान और पिजेपी प्रवक्ता मौझूद रहें सभी ने कारेकर्टाओं को लोग सबाचुनाओं में उजीद के लिए जो उश्वरात और वनितुरा खंडासवा सांसरत कलपना सैनी ने कारे सब्सक्राइब बैच का अनिल शर्मा को हिमा चल्प्रदेश का नया पुलिस माहने देशक नितु खिया गया है संजे कुंदू की रटार्मेंट के बार डॉक्तर अतुल वर्मा की बत और पुलिस माहने देशक निथि हुई है निर्वाचुनायो की मन्जूरी के बाद राजी सरकार ने इस समन में अंदिसूचना जारी की है दो महीने पहले हिमाचल प्रदेश शरकार ने डॉक्टर आदुलवर्मा को CID का डिरेक्टर जनरल बनाया था अब डॉक्तर आदुलवर्मा को हिमाचल प्रदेश पुलिस का सर्वो चुपत्त समालने के जम्रदारी दिगए कांगरा के गाउं बाड़ा में लोगों ने लोगसभा चुनाव बहिशकार की चेतावनी दी है दसल गाउं में बीते एक साल से पेजल की समस्या बनी हुई है लोगों का कहना है कि सरकार की उसे चलाई जा रही है उच्णाव के बावजूद भी उन्हें अभी तक पीने के लिए पानी नहीं मिल रहा जिससे नाराज प्रामी डोड़नी लोगसभा चुनाव बहिशकार की चेतावनी दी लोगसभा चुनाव को लेकर प्रदान मंत्री का तोफानी प्रिचार जारी है प्रदान मंत्री मुदी का आज गुजरात दौरे का दूसरा दिन है आज जब पियमोदी चार जनसभाओं को संबोधित करेंगे गुजरात के आनन, सुरेंद्र नगर, जूनागर और जाम नगर में पियमोदी विशाल जनसभाओं करेंगे इस दौरान पियमोदी वीजेपी प्रत्याशियों के समर्थन में जनता से वोटों के अपील करेंगे ये मोदी बुदवार को गुजरात के बनास काठा के अहमत नगर में जनसभाओं को संबोधित किया पियम ने कॉंग्रेस पाड़ हाथ दो लेते वे का कि इस देश के लोगों ने कॉंग्रेस के हरे रादे को जान लिया इसलिए निराशा की गर्त में लुबी कॉंग्रेस जोपिंग पार्टी को नहीं समाल पा रही वो आज सत्ता हासिल करने के लिए निकली है लोग सबाचुनाओं में मिशन 400 पार की रक्ष को लेकर बीजेपी के स्टार पिचार को का धुआधार पिचार जारी है इसके तेर्फिय अमत्रिय अमिशार बीजेपी इन रक्षामत्रिय राजना सिंग आगरा पहुंचे जाए उन्हों ने जलसभा को सब्वोजित करते हैं कहा कि विपक्ष पिएम मोदी को लेकर कुछ भी कहे लेकिन इस सच्चाई को कोई निकार नहीं सकता कि दुनिया में अगर किसी ने भारत का सिरूंचवा करने का काम किया है तो वो पिएम मोदी नहीं किया है देशों में इंतराश्टी मंच पर भारत की बात अब सभी सुनते है कॉंगरेस मीता की भगबाद नकपाले बयान पर यूपी के सेम योगी की पediaस सामने आ है सेम योगी ने काहा कि भारत की इस सवितार स्नस्कूति का अपमान कर भारत की पर Binग्रेस की तुष्टी करण की नहीं की थी कॉंग्रिस नेत्वित को ऐसे तत्वों के कर्मचारियों पर उपरा जुपाल का बड़ा एक्शन हुआ है उपरा जुपाल वीके सक्सेना के आदेश पर दिली महिला आयुक से 223 करमचारियों को ततकाल प्रभाव से हटा दिया गया रोप है कि दिली महिलायों की ततकाली ने देश स्वाती मालिवाल ने नेमों की खिलाफ जाकर बिनानुमती के इनकी निफ्टी पी थी जब कश्मीर के सामबा जिले में अंतराश्ची स्थीमा पर बीस अफ ने एक पाकिस्तानी घुस पैठी एकुमार गिराया बता जारा कि बीस अफ जवानों ने सामबा अलाके में पाकिस्तान की उसे अंतराश्ची स्थीमा पर पार कर आएक बक्ति की संदिक दहर कर देखी जिसके बाद पहले उसे चुनौती दी गई लेकिन जब वो सीमा की तरफ बढ़ता रहा तो सैंको ने इस पर कोली बारी की और इसे मार के रहा है